एक पत्नी के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है maintenance जल्दी जल्दी कैसे लिया जाए। अब maintenance लेने के लिए चाहे उसने खुद case फाइल किया है या उसके husband ने उसके खिलाफ case फाइल किया है, इन दोनों ही कंडीशन में अगर आप चाहते हैं कि आपका maintenance पहली डेट पर बन जाए तो समझ लीजिए कि आपको सिर्फ या तो court में ये लाइन बोलनी है या फिर ये छोटी सी एप्लीकेशन लगानी है। इन दोनों में से आपने कोई भी एक काम कर दिया तो आपका maintenance पहली डेट पर बनना तय है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं advocate dheeraj kumar, आपका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। दोस्तों देखिए, सपोज कीजिए कि husband ने कोई case wife के खिलाफ फाइल किया है और उसमें जैसे ही wife को, wife को नोटिस जाता है, wife उसके अंदर प्रेजेंट होती है, आते ही पहली डेट पर उसको कहना है कि जज साहब मेरे पास कोई advocate नहीं है, ना ही कोई इनकम का मेरे पास साधन है, आप प्लीज़ मुझे एड इंटरिम maintenance बांध दीजिए। देखिए यहाँ आपको यूज करना एड इंटरिम, मतलब इंटरिम से ही पहले। आपको मैं समझा देता हूँ, maintenance नॉर्मली तीन टाइप का होता है। एक नॉर्मल maintenance जो कि case में डिसाइड होता है फाइनल, जब case का डिसीजन होता है। दूसरा होता है इंटरिम maintenance, जो कि आप सब लोग जानते हैं कि case के चलते court, अ, फर्स्ट स्टेज पर ही maintenance बांध देती है कि भाई wife को चलो case के चलते चलते जब तक case चल रहा है इंटरिम maintenance मिलता रहे। एड इंटरिम maintenance वो होता है जो कि फर्स्ट डेट पर, फर्स्ट हियरिंग पर ही बांध दिया जाए, मतलब इंटरिम भी बाद में बंधेगा, पहले एड इंटरिम कुछ भी अमाउंट wife को देना स्टार्ट किया जाए, उसको बोलते हैं एड इंटरिम। wife ने कोई case फाइल किया या husband ने कोई case फाइल किया तो फर्स्ट अपीयरेंस पर ही उसको बांध दिया जाए, बिना कोई पेपर देखे, बिना कोई ऐसी आर्गूमेंट के, नॉर्मली कि आप इसको ये अमाउंट देना स्टार्ट कीजिए, बाद में इंटरिम maintenance बांधा जाएगा, तो उसको बोलते हैं एड इंटरिम maintenance. तो wife को ये कहना भाई मुझे advocate भी करना है, ये case भी फाइल करना है, उसके लिए पैसे भी चाहिए, मेरा आने जाने का खर्चा होता है, तो प्लीज़ मुझे एड इंटरिम maintenance दे दिया जाए। तो नॉर्मली court फर्स्ट डेट पर उसी हियरिंग पर ही कुछ ना कुछ एड इंटरिम maintenance wife के लिए बांध देगी। एक बार आपके लिए अमाउंट बंध गया तो बाद में चलो इंटरिम बनता रहे। जैसे नॉर्मली खर्चा बंधने में भी छः महीने, साल भर, दो साल नॉर्मली स्टेटों में लग जाते हैं, तो अगर आपको अगर चलो बाद में समय भी लगता है तो तब तक आपका maintenance तो बंद ही जाता है। अब ऐसे ही अगर आपने कोई case फाइल किया है तो फाइल करते ही पहली डेट पे कह दीजिए कि मेरे लिए कुछ ना कुछ maintenance का किया जाए। तो जज साहब उसमें क्या करेंगे, कोई शॉर्ट डेट देंगे, husband जैसे ही आ जाएगा फर्स्ट डेट पर ही, आपने आज case फाइल किया है, उनके लिए नोटिस हो गया है, फर्स्ट डेट पर husband के आते ही एड इंटरिम की डिमांड करें कि husband आ गए, मेरे लिए कोई ना कोई maintenance बांध दिया जाए। अब इसमें husband आते ही क्या ऑब्जेक्शन करेगा कि मेरे को अभी रिप्लाई फाइल करना है, इसके अंदर इनकम एफिडेविट भी होना चाहिए। नॉर्मली wife जब case फाइल करते हैं इनकम एफिडेविट नहीं देते हैं, तो ऐसे भी ये भी इनकम एफिडेविट फाइल करे, court दोनों के लिए ऑर्डर ही पास करती है। लेकिन आपको कहना भाई इनकम एफिडेविट ठीक है मैं दे दूंगी, मैंने वकील साहब किए, इनका भी और भी खर्चा करना है, और अगर आपने लीगल एड से भी किए हैं जहाँ के फ्री में आपको advocate मिलते हैं, उसके बावजूद भी आप court से ये कह सकते हैं भाई ठीक है, लेकिन मेरे को आने जाने का भी खर्चा लगता है, या मेरे पास बच्चे हैं उनका भी खर्चा है, या फिर इसके अलावा भाई ये जो डॉक्यूमेंट मेरे को कलेक्ट करने हैं, बैंक जाना है, इसमें मेरा खर्चा लगना है, तो प्लीज़ मेरे लिए एड इंटरिम maintenance अभी बांध दीजिए। तो उस फर्स्ट हियरिंग पर ही एड इंटरिम maintenance आपके लिए बन जाएगा। इसके लिए या तो आप जोर देकर अपनी बात को कहें, या फिर आप कोई एक छोटी सी एप्लीकेशन लगा दें, या फिर जो आपने पेटिशन फाइल की उसमें एप्लीकेशन लगा दें, तो एड इंटरिम maintenance आपका उसी वक्त ही court बांध देगी। वो चाहे कितने भी अमाउंट का हो, husband की हैसियत के हिसाब से court को सिर्फ husband से इतना पूछना कि नॉर्मली आप कितना कमाते हैं, तो husband अपनी जो भी सैलरी बताए आप भी बता दीजिए भाई नॉर्मली इनकी इनकम इतनी है, तो court उसके हिसाब से एक अमाउंट सेट कर देगा। बाद में चलो इंटरिम के लिए फाइनल जो भी होता रहेगा वो बाद में होगा, लेकिन आपको एक अमाउंट मिलना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब ये कि maintenance की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो ये तरीका है maintenance लेने का। नॉर्मल पत्नियों को पता नहीं होता, maintenance के धक्के खाती रहती है, छः महीने साल भर दो साल ऐसे निकल जाते हैं। कई बार बच्चे होते हैं तो ही maintenance नहीं बन पाता। तो maintenance लेने का सबसे अच्छा तरीका ही यही है कि एड इंटरिम maintenance की डिमांड की जाए। देखिए court के पास बहुत सारे मैटर होते हैं, तो court कई बार भूल भी जाती है, कई बार उसको कंडीशन लगती है चलो ठीक है अच्छे भले लग रहे हैं तो जरूरत क्या maintenance की। लेकिन अगर court को नहीं भी याद हो या court इंटरेस्ट नहीं मिले तो भी आपको court को याद दिलाना है। देखिए हम court में गए हैं रिलीफ के लिए, जब तक मांगेंगे नहीं तो मिलेगा भी नहीं। तो इसलिए court से कहना है, court को याद दिलाना कि ये कानून है और प्लीज़ इसके अकॉर्डिंग आप रिलीफ पास कीजिए और आपको रिलीफ मिलेगी भी। तो ये तरीका अगर पत्नियां यूज़ करें तो समझ लीजिए पहली डेट पर उनका maintenance बंधना तय है। बाद में इंटरिम भी डिसाइड होता रहेगा, कल को फिर फाइनल भी हो जाएगा, लेकिन आपको खर्चा मिलना स्टार्ट हो जाएगा। आशा करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप मुझसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए मेरे नंबर 9278134222 पर कॉल करके मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर मुझसे मीटिंग करना चाहते हैं दिल्ली Dwarka court में, supreme court में आकर मुझसे मीटिंग भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।